स्वागत है दोस्तों BONY DAGAR की एक और नई फ्रेश वीडियो में। आज फिर से मैं आपके सामने हाजिर हूँ। भाई ये अपनी बुलेट पाँच साल हो चुके हैं इसको कंप्लीट, मैंने ओनरशिप वगैरह सब बना दिया। आज मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपका प्लान है ऐसी ही पुराने टाइप की बुलेट परचेज करने का, तो परचेज करने से पहले एक बुलेट के अंदर आपको क्या-क्या देखना चाहिए ताकि आप एक अच्छी बुलेट खरीद पाओ और आपको कहीं चूना ना लगे। आज मैं आपको प्रॉपर बता दूंगा, इंजन से लेके बॉडी से लेके टायर और सारे जितने कंपोनेंट्स होते हैं कैसे चेक किए जाते हैं और कैसे आप एक अच्छी डील ग्रैब कर सकते हो। आपका काम सिर्फ इतना होगा कि इस वीडियो को लास्ट तक देखना है और चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके शेयर करना है। बाकी काम मेरा है, मैं आपको समझा देता हूँ क्या कुछ आपको देखना है। सबसे पहले मैं शुरू करूंगा इसके इंजन से। ये है इसका इंजन। सबसे पहले आपको देखना है इसका हेड, यहाँ पे कोई सील तो नहीं आ रखी, कोई इंजन ऑयल लीक तो नहीं हो रहा है। फिर अपने सिलेंडर वाला पार्ट होता है, यहाँ पे देखना है, ये तो पॉलिश मारी थी उसकी मिट्टी जमी हुई है। बाकी आपको देखना है इसके जो जॉइंट्स होते हैं, यहाँ पे कोई इंजन ऑयल की लीकेज तो नहीं है। अब यहाँ पे जैसे आपको लीकेज दिख रही है, ऐसी लीकेज दिखेगी अगर यहाँ पे भी कहीं पे होगी ना। बाकी बुलेट में थोड़ी बहुत लीकेज रहती है, यहाँ पे आपको जब भी लीकेज मिलेगी जब इंजन का काम हो रखा होगा। यहाँ पे लीकेज कॉमन है क्योंकि ये चैन वैन वगैरह साफ करने के लिए भी आर एच कवर खुलता रहता है, तो एक बार जब खुल जाता है कंपनी वाली सील, उसके बाद ये आफ्टर मार्केट सील चलती नहीं है ज्यादा दिन, ठीक है, ये लीक हो जाती है। इस साइड का आर एच कवर लीक हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। बस मेन दिक्कत है कि यहाँ पे कहीं पे भी लीकेज नहीं होनी चाहिए। और इसके बाद दूसरी तरफ दिखा देता हूँ, इधर से भी आपको प्रॉपर चेक करना, कहीं पे भी आपको लीकेज ना हो। और इस वाले में भी लीकेज जब भी मिलेगी जब इन, इसकी क्लच प्लेट चेंज हो रखी हो और उसमें अच्छे से यहाँ पे जो वो लगती है ना अपना सील, वो ना लगाई गई हो, वरना इधर भी लीकेज मेरी तो आज तक आई नहीं है क्योंकि मेरी आज तक क्लच प्लेट चेंज नहीं हुई। तो ये चीज आपकी देखनी है। और आपको देखना फिजिकल डैमेज तो नहीं है कहीं, कि क्योंकि नीचे से कभी पत्थर लग जाता है तो इंजन में यहाँ पे क्रैक भी आने की संभावना हो सकती है, जिसमें over the time engine oil फिर रिस रिस के निकलने लग जाता है और वो फिर बहुत बड़ा खर्चा हो जाता है, क्योंकि ये पूरा फ्रेम टूटना जानते हो ना कितना महंगा आपको पड़ सकता है। तो आपको इंजन को ऊपर नीचे और चारों तरफ से फिजिकली एग्जामिन करना है, कहीं पे क्रैक तो नहीं है, कहीं से लीकेज तो नहीं है, या कहीं वैसी और कोई प्रॉब्लम तो आपको देखने को नहीं मिल रही है। जब आपका फिजिकल एग्जामिनेशन पूरा हो जाए कि हाँ भाई अब मेरे इंजन में कोई दिक्कत नहीं है, जब आपको सेकंड स्टेप की तरफ जाना, और वो सेकंड स्टेप है अपना टैपिट नॉइस का। आपको सबसे पहले ये देखना है कि बाइक में कोई भी टैपिट नॉइस की आवाज तो नहीं है। वो अब कैसे देखी जाती है वो मैं जल्दी से आपको बता देता हूँ। आपको बाइक को स्टार्ट कर लेना है और इसी के साथ साथ आप ये भी देख लेना बाइक इजीली स्टार्ट हो रही है ना, एक दो किक के अंदर बाइक स्टार्ट हो जानी चाहिए क्योंकि इतनी दिक्कत आती नहीं है। अब ये जैसे मेरी एक किक में स्टार्ट हो गई। अब आपको यहाँ पे साइलेंसर पे पैर लगाना है, किसी से बोल के साइलेंसर पे पैर लगवाना और यहाँ चेक करना कोई टैपिट की नॉइस तो नहीं है। अगर टैपिट की नॉइस होगी तो अलग ही टिक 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 सुनाई देगा, इसमें अभी कोई नॉइस नहीं है।
तो इस तरीके से आप इसकी टैपिट नॉइज चेक कर सकते हो, क्योंकि टैपिट नॉइज इंजन में नहीं होगी तो इंजन एक तरह से अच्छा है। और आपको ये चेक करना है कि इंजन ऑयल कहीं ऑयल तो नहीं खा रहा है, तो आपको जस्ट करना क्या है, साइलेंसर को यहाँ से ऐसे करके देखना कि यहाँ पे कोई इंजन ऑयल तो नहीं फेंक रहा इंजन। अगर यहाँ पे इंजन ऑयल आपको फील हो तो इसका मतलब है इंजन इंजन जो है आपका ऑयल खा रहा है और कुछ दिन बाद आपका इंजन मांगने वाली है। कुछ चतुर लोग क्या होते हैं, जब बेचने आते हैं तो यहाँ पे गीला कपड़ा मार के इसे साफ कर लाते हैं। तो आपको ये प्रोसेस करना कैसे है, पहले पाँच दस किलोमीटर अच्छे से बाइक चलाओ, जिसमें आपको थोड़ी तेज भी बाइक चलानी है और धीरे भी, जिससे आपको ये भी पता चल जाएगा आपकी बाइक कोई मिसिंग तो नहीं कर रही है फास्ट स्पीड पे या स्लो स्पीड पे। और जब आप चला लो तो उसके बाद आपको यहाँ पे चेक करना है कि कहीं आपकी बाइक बाइक इंजन ऑयल तो नहीं फेंक रही है। अगर इंजन ऑयल फेंक रही है तो उसमें जल्दी इंजन का काम आने वाला है। अगर ऐसे नहीं समझ पा रहे हो तो बाइक को स्टार्ट करना, बहुत तेज आ, स्पीड से रेस देना बाइक में, और अगर बाइक धुआं छोड़ती है व्हाइट कलर का तो भी समझ जाना कि बाइक ऑयल खा रही है और जल्दी इसका इंजन का काम होने वाला है। अब इसके बाद जिसकी बाइक कार्बोरेटर वाली है उसको कार्बोरेटर भी चेक कर लेना है साथ साथ, क्योंकि ये भी पच्चीस सौ तीन हज़ार के आसपास का आता है, तो इसको भी चेक करने में ही भलाई है। आपको करना क्या है, जस्ट बाइक को स्टार्ट करना है और बाइक की फुल रेस देनी है और एकदम से छोड़ देनी है। अगर जैसे ही आप रेस छोड़ रहे हो उसके साथ साथ आपके आरपीएम वापस नॉर्मल आ जा रहे हैं तो इसमें मोस्ट प्रोबेबली दिक्कत नहीं है। माइलेज वगैरह कम देरी होगी तो वो ट्यूनिंग की दिक्कत है। बाकी अगर आरपीएम वापस आ जा रहे हैं साथ साथ रेस छोड़ने के तो ये खराब नहीं है, ठीक है। अगर आरपीएम आपके रुक रहे हैं थोड़ा फिर धीरे धीरे वापस आ रहे हैं तो मतलब इसका गेम हो चुका है, ये आपको चेंज करवाना पड़ेगा। तो ये भी आप साथ साथ चेक कर लेना, ठीक है। बाकी इंजन के साथ साथ आपको चैन सेट भी चेक कर लेना, ये भी काफी महंगा डलता है इसमें। ये जो इसके टीथ होते हैं ना, ये बहुत जल्दी टूट जाते हैं बुलेट में, तो आप एक बार घुमा करके ये देख लेना कहीं से इसके टीथ तो नहीं टूटे हुए हैं। अगर चैन सेट भी घिसा हुआ है तो इसका भी ले, देख लेना आप, नेगोशिएशन में आपकी थोड़ी बहुत हेल्प ही कर देगा कि भाई इसका तो चैन सेट भी घिसा हुआ है इसका। ये आपको बाइक में कमियां ढूंढनी है, जितनी आप बाइक में कमियां ढूंढ पाओगे उतना नेगोशिएट करके एक अच्छी डील ले पाओगे। बाकी बाद में आप काम करा लेना। बाकी इंजन तो मैं कहूँगा अच्छा ही देखना आप, कोई भी दिक्कत ना हो ऐसा इंजन देखना, क्योंकि बुलेट के इंजन की कोई गारंटी नहीं दे सकता कि कैसे चलाया होगा। हो सकता है उसने दिन रात इसमें बस पटाखे ही फोड़े हों और इसकी ऐसी तैसी कर रखी हो इंजन की। तो उसके लिए वही आपको ऑयल देख लेना है, हेड का टैपिड नॉइज वगैरह देख लेती देख लेनी है, क्योंकि जो ज़्यादा पटाखे बजाता है उसके हेड में नॉइज में नॉइज आई मिलती है टैपिट की, तो वो चीज़ भी आपको एक बार देख लेनी है। इसके बाद आपको बॉडी की इंस्पेक्शन कर लेना, कहीं कोई डेंट है स्क्रैच है तो उस हिसाब से आप उसको नेगोशिएट कर लेना। इसके बाद मैं बताता हूँ आपको क्या देखना है मेन जो है। अब आपको आ जाना गियर वाले सेक्शन, ब्रेक वाले सेक्शन पे, सॉरी गियर बोल रहा हूँ। आपको यहाँ पे देखना है, कोई अगर आपको ये स्मूथ सरफेस लगे तो इसका मतलब आपकी प्लेट ठीक है। अगर ये सरफेस थोड़ा ऊंचा नीचा होगा ना तो इसका मतलब है ये कभी डिस्क पैड घिसे थे इनके और उन्होंने टाइम पे बदलवाए नहीं, जिससे क्या हुआ है ब्रेक की जो डिस्क पैड होती है हमारी, डिस्क प्लेट होती है सॉरी, ये घिस चुकी है और कुछ टाइम बाद आपको बदलवानी पड़ेगी, वरना आपका ब्रेकिंग एक्सपीरियंस एकदम खराब हो जाएगा। वैसे बुलेट में ब्रेक लगते नहीं है, ये घिसने के बाद चलाओगे तो और बेकार ही लगेंगे। तो ये चीज़ आप देख लेना, आपकी प्लेट काफ़ी हेल्दी कंडीशन में है या नहीं है। अगर ये घिसी हुई है तो आप इसके लिए भी नेगोशिएट उससे कर सकते हो जिससे आप बाइक परचेज कर रहे हो, ठीक है। इसके बाद आपको जो देखना है वो है अपना, इसके बाद आपको साइड में टूल बॉक्स खोल लेना है, इसमें टूल वगैरह प्रॉपर है या नहीं वो देख लेना। बाकी यहाँ पे सारा इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान होता है, अपनी बाइक की जितने भी इलेक्ट्रॉनिकल केबल वगैरह होती है ना, सब इसी के अंदर होती है। तो आपको देखना है यहाँ पे कोई कटिंग वगैरह तो नहीं करा रखी इन्होंने वायरिंग में। अगर वायरिंग कहीं से कटवा रखी है तो वो ठीक नहीं होता, उससे वारंटी वगैरह बाइक की बच रही है तो वॉइड हो जाती है। तो कोई वायरिंग ना ही कटी हुई हो ऐसी बाइक लेना, क्योंकि ओरिजिनल वायरिंग ओरिजिनल वायरिंग होती है, काटने के बाद वो बात नहीं रह जाती बाइक में, ठीक है। तो ऐसी वायरिंग वाली बाइक लेना जिसमें कोई वायरिंग में छेड़छाड़ नहीं हो रखी हो। इसके बाद आपको जाना है वायरिंग ही दूसरे पार्ट में देखनी है, वो है ये पार्ट। इसको खुलवाओगे इसके अंदर भी काफ़ी सारी वायरिंग होती है। मेन आपको हेडलाइट की वायरिंग देखनी है, क्योंकि बहुत से लोग इस स्विच को ऑन ऑफ वाली हेडलाइट स्विच को लगाने के लिए इसकी मेन वायरिंग जो होते हैं उसको कॉम्प्रोमाइज़ करवा देते हैं, उसको जो बीच में से कटवा देते हैं ताकि उनकी हेडलाइट ऑन ऑफ हो, हो सके। तो वो भी आपको चेक कराना है, कहीं उसने बीच में से तार तो नहीं कटवा रखे हैं, कहीं आपकी वायरिंग कटी हुई तो नहीं है, तो वो भी आपको ज़रूर देख लेनी है। वायरिंग आपको खास ध्यान देना है इस बॉक्स में और वहाँ पे, यहाँ दो जगह देख लोगे, यहाँ से नहीं कटी हुई होगी तो अंदर बहुत कम चांस होंगे कि कहीं से वायरिंग इसकी कटी हुई मिले, ठीक है। ये पॉइंट्स तो आपको चेक करने ही करने हैं। बाकी फिर आपको थोड़ा चला के देख लेना, इसके सारे पार्ट्स वगैरह जो भी हैं, एबीएस अच्छे से काम कर रहा है नहीं कर रहा वो देख लेना, इसकी क्लच प्लेट सही से काम कर रही है नहीं कर रही वो देख लेना। क्लच प्लेट कैसे देखते हैं आप, बाइक को भगाना, फुल रेस देना, अगर आरपीएम आरपीएम बाइक के बढ़ रहे हैं और भाग नहीं रही है तो इसका मतलब है क्लच प्लेट का काम बहुत जल्दी आने वाला है। और अगर जैसे जैसे रेस दे रहे हो भाग भी अच्छी रही है तो इसका मतलब क्लच प्लेट ठीक है, कोई दिक्कत अभी तक इतनी मेजर इसमें नहीं है। तो इस तरह से आप क्लच प्लेट वगैरह भी चेक कर सकते हो। तो ये मोटे मोटे पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए कैसे आप एक second hand bullet को चेक करके परचेज कर सकते हो। तो आज की वीडियो में आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा कैसे एक Used Bullet को चेक किया जाता है। अब आप ऐसी कंडीशन में हो कि कोई भी आपको Used Bullet मिले तो आप उसको ईजिली चेक कर पाओगे और उसको परचेस कर पाओगे और अच्छे से नेगोशिएट भी कर पाओगे। आजकल भाई मार्केट में पता है दो लाख से ऊपर इसका प्राइस हो चुका है, एक अस्सी, एक नब्बे, दो, दो बीस तक ये जा रही है बाइक second hand मार्केट में। तो उसी हिसाब से एक स्मार्ट बायर की तरह इसे परचेस करना, और बाइक बहुत अच्छी है, आपको दिक्कत कोई नहीं देगी अगर आप अच्छी बाइक खरीद लेते हो तो। आज की वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक अगली वीडियो में, जब तक के लिए स्टे ट्यून, बाय बाय।